Hello everyone welcome back to my new vlog कैसे हैं आप सब लोग? Hope you all will be absolutely fine guys Radhe Radhe, जय माता दी। ऑल्सो गाइस आज का व्लॉग होने वाला बहुत ही मज़ेदार। और गाइज़ आज की बात अच्छी यह है कि आज भाई साहब गए थे अपने प्ले स्कूल सो जस्ट अभी आए हैं प्ले स्कूल से। थोड़ा सा व्लॉग let start हुआ है। Because थोड़ा सा आपको पता ही है कि कल से सासू माँ जो उनकी तबीयत ठीक नहीं है तो इस वजह से थोड़ा सा लेट ब्लॉग स्टार्ट हुआ है। थोड़ा सा मुझे काम भी था घर का। फिर थोड़ा हॉस्पिटल में भी सामान भेजना था तो वो भेजा। अब मैं शाम को जब ये ऑफ़िस से आ जाएँगे तब होके आऊँगी, क्योंकि सुबह मॉर्निंग में ऑफ़िस जाना था। फिर ये भी गए हुए थे तो कैसे जाती इन्हें छोड़ के गाइस बाकी कॉल पे बात हो गई है, अब उन्हें आराम है गाइस तो उन्हें गाइस एक्चुअली उन्हें ना कफ जम गया था छाती में, जिससे उन्हें बहुत प्रॉब्लम हो रही थी। थोड़ा सा सांस लेने में दिक्कत थी और ब्लड प्रेशर भी खांस खांस के मतलब हो सकता है उसी से हाई हुआ हो। सो बस गाइज़ अब थोड़ा सा उन्हें आराम है। और अब मैं थक गई हूँ, सुबह से उठी हुई हूँ गाइज़ साढ़े पाँच बजे से मैं। और अब मुझे इतनी ज़ोर की नींद आ रही। बहुत। तो बस अब कार्तिक आ जाता है, उन्हें खाना वाना खिला के मैं सोती हूँ, क्योंकि मुझे ट्यूशन भी पढ़ाना है, तीन बजे बच्चे आने वाले हैं। बहुत थक गई हूँ गाइज़ बस आगे का ब्लॉग आपको दिखाती हूँ। सो गाइज़ ट्यूशन वगैरह पढ़ा के फ्री हो गई हूँ मैं और अब मैं जा रही हूँ कुछ प्रिपरेशंस कल नाश्ते के लिए मैंने ये प्रिपेयर करने की सोची है, डोसा। तो उसके लिए मैंने उड़द की दाल, ये गाँव की उड़द की दाल है गाइस तो वैसे तो हम लोग खा नहीं रहे थे तो मैंने कहा ऐसे ही यूज़ कर लो। और मैंने यहाँ पर चावल भिगो दिया, मैं इनको ग्राइंड करने जा रही हूँ, उसके बाद इसको रात भर रख थोड़ी सी गर्माहट सी हो गई है ना मौसम में तो अगर ये कल कल में अच्छे से पक गया तो अच्छी बात है अदरवाइज़ इसको परसों बना लेंगे, है ना गाइज़ और साथ के साथ गाइज़ ये हो रहा है कि काम वाम सारा डन हो गया है घर का। आज मैंने बच्चों को डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच सिखाई है रिपोर्टेड स्पीच तो वही मैंने कार्तिक को भी सिखाई है क्योंकि उसके एग्ज़ाम में भी आ रही है तो वो अपना कर रहा है। और भाजी बने हुए हैं फुल मौज में। फौजी। जय हिंद। जय हिंद।
जय हिंद।
आज गए थे स्कूल आप? पढ़ाई हुई थी? पक्का? चलो गुड गुड गुड। और गाइस बस चलते हैं फटाफट ये बर्तन टिकाएँगे, मंजे हुए हैं ये। और गाइस बस फिर ये पीस लेते हैं। और गाइस मैंने क्या बनाया है? मैंने बनाई है शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी और साथ के साथ मैंने बनाई है दाल। अरहर की दाल और अरहर है राइस और एक एक चपाती सेक लेंगे that's it हमारा डिनर प्रिपेयर हो गया है। जब भी दाल बनते हैं तो दाल के साथ राइस खाने का मन करता है कि भाई थोड़े से राइस हो बट राइस होने चाहिए, है ना? वैसे मैं अवॉइड करने की सोच रही थी रात में, लेकिन अब गर्मी आ रही है तो गर्मियों में तो सबसे ज़्यादा राइस ही खाते हैं रात को। सो गाइस चलिए इसको ग्राइंड कर ले। सो गाइस ये इतना देखिए बैटर तैयार हो गया है, ये थोड़ा सा और पीसने जा रही हूँ मैं तो फटाफट से मैंने बैटर तैयार कर लिया डोसे का, उत्पम का। सो गाइस सुबह अगर ये अच्छे से हो जाता है तो नाश्ते में यही बना दूँगी। Guys, now I am going to uh, teach him a little bit English. Actually, if every day uh, I talk with him in English, so definitely one day he will also become a good speaker.
मम्मा एक लड़के का मुँह
Okay, तो आपको आपको बोलना है मुझे पार्क जाना है तो इंग्लिश में कैसे बोलोगे?
देखिए गाइस पेन चलाया जा रहा है।
Look at me, no, Look at me तो कैसे बोलोगे?
Look at me.
इंग्लिश में कैसे बोलोगे पाक?
I am called Palak.
हाँ। No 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 जाने की इंग्लिश क्या होती है?
English.
क्या बोलते हैं जाने को? जाना। जाना। बताओ। क्या होता है? दोबारा बताना।
गो.
गो तो कैसे बोलोगे? मैं पार्क जाना है मेरे को।
मुझे पालक जाना है मेरे को मेरे को I want to पालक गो.
तो इंग्लिश में कैसे बोलोगे? हाँ गो। इधर को आ जाओ बेटा, आपने दीवार बहुत खराब की है, कम here. अच्छा कम here. अगर आपको कुछ मंगवाना है पापा जी से तो कैसे मंगवाओगे कि पापा जी पिज्जा ले आना तो कैसे बोलोगे?
पापा जी पिज्जा लिया ना in English in English please believe please believe please believe pizza for me.
नो इन इंग्लिश अभी सिखाया ना मम्मा ने। Please bring इधर आओ। हाँ प्लीज़ ब्रिंग इधर देखो। For me और कोई आपको बोलेगा how are you तो आप क्या बोलोगे?
I am fine.
हाँ what about you बोलो।
What is you?
Avoid नहीं what about you
What what you? What you
<laughs> और आपको कोई चीज़ देता है तो उसको क्या बोलना है?
Thank you.
So much हमारे घर से अगर कोई जा रहा है तो उसे कैसे बोलना है?
Thank you so much.
Bye bye see you again bye come here come here come here का मतलब क्या होता है?
Bye bye. See you again. Bye. Come here. Come here.
बताओ। यहाँ?
हाँ आ जाओ
हाँ। आ जाओ। Very good very good
हमारा कब से खराब हो गया
one two buckle machine no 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 don't touch don't touch don't touch don't touch electric switch no
एक English में कल English में करंट लगने को क्या बोलते हैं?
क्या बोलते हैं? बताओ करंट लगने को।
मुझे नहीं पता आप बताओ।
शॉक लगना।
शौक लगना।
शॉक शॉक लगने शॉक लगना।
शौक। और ऐसी को का एज एज लगा हुआ है इसको क्या बोलते हैं?
है?
एस ऐसी को इंग्लिश में
एसी को एसी बोलते हैं?
एयर कंडीशनर
मतलब
एयर कंडीशन
और पंखे को
कंडीशनर
कंडीशनर नहीं।
माउस खराब कर दिया तूने।
एयर कंडीशनर कंडीशन नहीं कंडीशनर मुँह से कंडीशन कंडीशन निकल गया मेरे।
आयल कल आयल कंडीशनर और इसको क्या बोलेंगे? इसको फ़ोन फ़ैन बोलेंगे।
फ़ैन बोलेंगे हाँ आज इंग्लिश यस डोर डोर गेट नहीं डोर वैसे गेट भी इंग्लिश वर्ड है।
और इसको गेट बोलेंगे। इसको डोर
डोर हाँ।
इसको डोर बोलेंगे और इसको शीशा बोलेंगे।
मिरर
मिरर
गाइस आज इंग्लिश का बहुत चढ़ा हुआ है। और अच्छा इधर आओ पार्ट्स ऑफ़ बॉडी नेम बताओ गाइस को।
और
Where is your eyes eyes इधर आ बेटा, बहुत दीवार मैसी कर दी तूने। इधर खड़ा हो। Where is your nose lips ears
ears ears ये हैंड है।
ears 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 क्या होता है? Ears ears stomach stomach
कान
शोल्डर्स शोल्डर्स का है आपके शोल्डर्स शोल्डर्स नहीं नो नो ये तो हैंड्स है फिंगर्स का है। थंब।
दादी आई क्या बीना दादी?